नेक्स्ट बात आती है कि उसी में कि पंजीयन न करने का अधिकारों पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता। अब कौन-कौन से ऐसे अधिकार हैं कि अगर पंजीयन न भी कराया जाए तो उनके अधिकारों पर प्रभाव नहीं पड़ेगा। आइए अब हम देखते हैं। यदि कोई भी व्यक्ति फर्म अथवा फर्म के किसी साझेदार पर मुकदमा चला सकता है तो रुपये सौ के मुकदमे के फर्म पर वह फर्म पर कर सकता है। ठीक, फिर भारत राज्यों के व्यापार नहीं करती है। ठीक है, यदि कोई साझेदार दिवालिया है तो सहकारी रिसीवर को उसकी संपत्ति उगाने का पूरा अधिकार होता है। और अंतिम, कोई भी साझेदार फर्म को भंग करने के लिए प्रार्थना पत्र दे सकता है। तो बच्चों ये जो पॉइंट्स होते हैं वो है पंजीयन न कराने का अधिकारों पर कोई भी प्रभाव नहीं पड़ता है, ये बताते हैं। अब हम देखते हैं कि पंजीयन कराने से कौन-कौन से लाभ मिलते हैं। What are the advantages of registration. अब बच्चों देखिए, अगर फर्म का पंजीयन कराना या ना कराना ये स्व इच्छा पर निर्भर करता है, किसके, व्यवसायी और उसके साझेदारों पर। लेकिन अब अगर कोई फर्म का पंजीयन कराया जाता है तो उससे होने वाले लाभ क्या-क्या हैं। सबसे बड़ी बात, उसको फर्म को क्या लाभ मिलता है, वो क्या कर सकती है, फर्म बाहरी लोगों पर क्या कर सकती है, कोर्ट केस कर सकती है अगर बाहरी लोग उनको किसी प्रकार की समस्या उत्पन्न कर रहे हैं या व्यवसाय नहीं करने दे रहे हैं। दूसरी बात क्या होती है, साझेदारों को लाभ भी मिल सकता है। साझेदार क्या कर सकते हैं, अगर उनको समस्या आ रही है या उनके साझेदारों के बीच मतभेद उत्पन्न हो गए हैं तो वो फर्म के अगेंस्ट स्यू कर सकते हैं या फर्म के अगेंस्ट कोर्ट केस कर सकते हैं कि ये फर्म से हमें प्रॉपर जितना पहले से डिसाइड हो गया है परसेंटेज प्रॉफिट का मिलना चाहिए वो नहीं मिल रहे, तो उस स्थिति में पंजीयन की स्थिति में उनके पास प्रूफ रहता है, क्योंकि एक रिटन डॉक्यूमेंट उनके पास एक दस्तावेज रहता है जिसकी मदद से वो क्या कर सकते हैं, अपने लाभ को प्राप्त कर सकते हैं। तीसरी चीज़ जो होती है, ऋणदाताओं को भी इससे लाभ मिलता है। किस तरीके से, अब कोई फर्म जो पंजीकृत है वहाँ पे उसमें मेंशन भी होगा कि इसके ऋणदाता क्या हैं, पूरी लीगल फॉर्मेलिटीज़ या वैधानिक कार्य होने के बाद ही ऋणदाता उसको ऋण देगा, जो कि लिखित फॉर्मेट में होगा, और उसमें ये भी लिखा होगा कि इस ऋण को कितने दिनों के लिए दिया जा रहा है और कितने दिनों तक के लिए इस पर कितना ब्याज लगेगा और कब तक इसको वापस करना है। तो अगर इस स्थिति में वह फर्म के साझेदार या वह फर्म का व्यवसायी अगर ऋण को वापस नहीं करता है तो उस स्थिति में वह इनके अगेंस्ट या फर्म के अगेंस्ट कोर्ट में केस कर सकता है और अपने जो दिए गए, अ, पैसे हैं उनको वापस निकलवा सकता है।
फिर बात आती है और कौन से लाभ हो सकते हैं इसमें प्रवेश करने वाले साझेदारों को लाभ। अगर कोई नया साझेदार प्रवेश करना चाहता है, चूँकि वो पंजीकृत है तो और विश्वसनीय हो जाता है और वो पूरी प्रोसेस के तहत और बाकी साझेदारों की सहमति से वो नया साझेदार प्रवेश कर सकता है। साथ ही साथ अगर कोई साझेदार पृथक होना चाहता है तो वह क्या है, पूरी प्रोसेस के साथ अपने जितने भी परसेंटेज उसको मिलना चाहिए उस फॉर्म से वो उसको लेकर के बाकी साझेदारों की सहमति से वो उससे अलग भी हो सकता है। अन्य व्यक्तियों को क्या लाभ मिलता है, अगर कोई बाह्य व्यक्ति उस फर्म के बारे में जानकारी चाहता है तो वह पंजीकृत ऑफिस में जा कर के उस फर्म के बारे में जानकारी निकाल सकता है, क्योंकि वह पंजीकृत है तो उसकी जानकारी क्या होगी, उस ऑफिस में उपस्थित होगी। तो बच्चों इस तरीके के जो कुछ लाभ हैं जो कि पंजीयन के द्वारा प्राप्त होते हैं। तो बच्चों इस तरीके से अब हमने क्या जाना है, हमने अच्छी तरीके से पार्टनरशिप को जाना है। आइए अब हम देखते हैं अगले व्यावसायिक संगठन के प्रारूप को, जो कि है सहकारी समितियाँ यानी कोऑपरेटिव सोसाइटीज़। बच्चों ये कोऑपरेटिव सोसाइटीज़ आपने ये नाम सुना होगा, इनके बारे में कुछ जानकारियाँ भी हो सकता है आपको हो भी और ना भी हो। आइए अब हम इनके बारे में जानते हैं कि ये सहकारी समितियाँ होती क्या हैं। सबसे पहले हम इसके अर्थ को जानेंगे। जैसे कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं सहकारिता, ये शब्द, ये सहकारी ये शब्द देख रहे हैं, ये दो भागों से मिलकर बना है। पहला भाग है सह, दूसरा शब्द है कारी। ठीक है, सह का मतलब क्या होता है, साथ में या मिलकर, और कारी का मतलब क्या होता है, मतलब कार्य करना, मतलब मिलकर किसी कार्य को जब किया जाता है तो वहाँ पर सहकारी शब्द यूज़ किया जाता है। अगर इसके मूल मंत्र को देखें तो इसका मूल मंत्र क्या हो सकता है, इसका मूल मंत्र जो है वो है प्रत्येक सबके लिए और सब प्रत्येक के लिए। इसे हम इंग्लिश में कहते हैं each for all and all for each. अब हमने क्या देखा कि सहकारिता को दो भागों में तोड़कर उसके मीनिंग को जाना और सहकारिता का मूल मंत्र भी जाना। आइए अब हम देखते हैं कि सहकारिता होता क्या है। अब हम जानते हैं कि सहकारिता में जो होता है केवल स्वामित्व का एक प्रारूप नहीं होता, बल्कि इसमें क्या होता है, इसमें समिति का गठन किया जाता है जिसमें लोग मिलकर क्या करते हैं, छोटी-छोटी धन की राशि जो अपनी बचत होती है उसको इकट्ठा करते हैं और इससे मिलाकर एक बड़ी राशि में तब्दील करते हैं और उस राशि का उपयोग क्या करते हैं, उस राशि को उपयोग में इस तरीके से लाते हैं कि वह जो कमज़ोर वर्ग के व्यवसायी हैं या जो लोग कमज़ोर वर्ग के हैं उनको कार्य करने के लिए उस राशि को देते हैं। साथ ही साथ ये दूसरे इस तरह के कार्य भी करते हैं कि जो व्यवसायी हैं, बड़े व्यवसायी, उनसे क्या करते हैं, बड़ी मात्रा में उनके जो उत्पाद हैं उसको कम रेट पर खरीद कर या उनको खरीद कर क्या करते हैं, उनके साथ व्यावसायिक संबंध बनाते हैं ताकि इन फ्यूचर या भविष्य में वह उनकी मदद लेकर के क्या कर सकें, अन्य लोगों की जिनको आवश्यकता है उन लोगों की मदद कर सकें। जो सहकारिता होती है वह क्या होती है, वह एक ऐच्छिक संगठन है। जो सहकारी समिति है वह एक ऐच्छिक संगठन है। इसमें क्या किया जाता है, इसकी स्थापना जो है सहकारिता एवं समानता के आधार पर पारस्परिक हितों की सुरक्षा के लिए की गई है। इसमें क्या किया जाता है कि इसमें जो लोग हैं वो जुड़ते हैं और उनका एक ही उद्देश्य होता है कि वे लोग जुड़कर क्या करें, पारस्परिक हित के लिए आगे बढ़े और उनके बारे में काम करें। अगर इसको हम उदाहरण के माध्यम से समझें तो उसको हम कुछ उदाहरणों से समझ सकते हैं। जैसे कि पहला उदाहरण आप स्क्रीन पर देख रहे हैं जो है उपभोक्ता सहकारी समिति यानी कंज्यूमर कोऑपरेटिव। इसमें क्या होता है, जो लोन की बात करें, इसमें कम ब्याज पर ज़रूरतमंद लोगों को ब्याज, कम ब्याज पर लोन दिया जाता है, कम ब्याज पर उनको कुछ धनराशि प्रदान की जाती है। साथ ही साथ अगर हम आ, दूसरी एक समिति की बात करें जिसमें विपणन सहकारी समिति हम मान लेते हैं, उसमें क्या किया जाता है, जो छोटे-छोटे व्यवसायी होते हैं जैसे कि उत्पादक हुए, जैसे कि किसान हुआ या फिर कारीगर हुए, ये जो लोग होते हैं, ये जो निम्न तबके के गरीब वर्ग के लोग होते हैं जिनके पास अधिक मात्रा में धनराशि नहीं होती है, उनको क्या किया जाता है, उनके माल को उचित मूल्य पर खरीद कर क्या किया जाता है, उनको मुनाफा कमाने का मौका दिया जाता है। तो इस तरह की जो सहकारी समितियां हैं उनका गठन किया जाता है। साथ ही साथ उनका उद्देश्य जो होता है वो होता है कि सबको, सबके हितों का ख्याल रखना और सबको उचित हित प्रदान करना। आइए अब हम दो परिभाषाएं देखते हैं कि सहकारी समिति की क्या परिभाषाएं हो सकती हैं। जो पहली परिभाषा दी गई है वो सर एम टी हैरिक ने दी है। उनके अनुसार सहकारिता उन व्यक्तियों की एक ऐसी क्रिया है जो सामूहिक लाभ के लिए पारस्परिक प्रबंध के द्वारा अपनी ही शक्तियों, साधनों या दोनों का सम्मिलित ढंग से उपयोग करते हैं। दूसरी परिभाषा देखते हैं। दूसरी परिभाषा है प्रोफेसर सेलिगमैन के शब्दों में, उनके शब्दों में कहा गया है, सहकारिता का पारिभाषिक अर्थ है वितरण और उत्पादन में प्रतियोगिता का परित्याग कर समस्त प्रकार के मध्यस्थों को दूर करना।
तो बच्चों, इन दो परिभाषाओं से स्पष्ट है कि सहकारिता का उद्देश्य क्या है कि मिलकर छोटी-छोटी राशि को एक बड़ी राशि में बदलना और उन्हें क्या करना, ज़रूरतमंदों को मदद के तौर पर प्रदान करना, साथ ही साथ क्या करना, सभी के हितों को ध्यान में रखते हुए लाभार्जन करना। तो बच्चों, ये थी सहकारी समितियां। आइए अब हम देखते हैं कि इनकी विशेषताएं क्या-क्या हैं। आइए बच्चों, अब देखते हैं कि सहकारी संगठन की विशेषताएं क्या-क्या हैं। जैसे कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, पहली विशेषता कहती है ऐच्छिक संगठन। अब अगर इसको आप समझें तो जैसे कि अभी तक आपने जाना कि सहकारी संगठन में जो साथी होते हैं, या ये ऐसा संगठन क्या होता है, ऐसा भी कह सकते हैं कि जिसमें लोग अपनी इच्छा से मिल भी सकते हैं या उसमें जुड़ सकते हैं और अपनी इच्छा से क्या हो सकते हैं, उससे अलग भी हो सकते हैं। इसे हम इसीलिए ऐच्छिक संगठन कहते हैं। उस संगठन, सहकारी संगठन से जुड़ने के लिए सबसे एक विशेषता ये होनी चाहिए कि वह व्यक्ति वयस्क होना चाहिए या उसकी जो आयु होनी चाहिए वो 18 वर्ष से अधिक होनी चाहिए और उसके पास कुछ ना कुछ पूंजी होनी चाहिए जिसे वो लगा सके। इसके बाद हम दूसरी जो विशेषता देखेंगे, दूसरी विशेषता कहती है समान मताधिकार। अब इसमें क्या होता है कि सहकारी समितियों में या सहकारी संगठन में क्या होता है, प्रत्येक व्यक्ति को समान अधिकार प्राप्त होता है। इसका कॉन्सेप्ट होता है वन मैन वन वोट, मतलब एक व्यक्ति एक वोट, मतलब सभी लोगों को एक जैसा अधिकार है। यह लो, लोकतांत्रिक तरीके से यह समिति या यह संगठन आगे बढ़ते हैं। तीसरा जो विशेषता है वो कहता है पारस्परिक सहयोग। अब चूंकि सहकारी संगठन में जो लोग काम करते हैं उनमें जो जो पारस्परिक सहयोग की भावना है वो निर्मित होती है, क्योंकि वो किसी उद्देश्य की प्राप्ति के लिए करते हैं, इसीलिए उनमें पारस्परिक सहयोग की भावना होना भी ज़रूरी है। चौथे बिंदु की ओर बढ़ते हैं। चौथा बिंदु कहता है सेवा की भावना। यहाँ पर जो पारस्परिक संगठन का मुख्य उद्देश्य होता है वो सेवा की भावना होता है, ताकि वह ऐसे लोगों की सेवा कर सके जिनको समाज में जिन लोगों को उन सेवाओं की आवश्यकता है। आगे बढ़ते हैं, देखते हैं पांचवी विशेषता क्या है, वह है स्वतंत्र सदस्यता। बच्चों, इसको हम इस तरीके से भी कह सकते हैं, अगर हम स्वतंत्र सदस्यता को समझें तो इसके अंतर्गत कोई भी व्यक्ति, कोई भी जाति, कोई भी वर्ण, कोई, कोई भी व्यक्ति इसके अंतर्गत आ सकता है और इसकी सदस्यता ले सकता है, चाहे वो महिला हो चाहे पुरुष हो। ऐसे कोई भी प्रावधान इसमें नहीं होते कि किसी भी व्यक्ति को इन संगठनों से जुड़ने में परेशानी का सामना करना पड़े। अगला आता है लोकतांत्रिक व्यवस्था। इसके अंतर्गत ये होता है कि बहुमत से क्या होता है, इसमें जो प्रबंध होता है वो बहुमत के आधार पर चलता है और प्रबंध एक समिति का गठन करते हैं जिसमें एक सदस्य को निर्वाचित किया जाता है जो कि प्रबंधक की तरह कार्य करता है।
अगली जो विशेषता है वो कहती है संयुक्त प्रयास। जो सहकारी संगठन होते हैं वो संयुक्त प्रयास के द्वारा ही आगे बढ़ते हैं और उनके उद्देश्यों की प्राप्ति करते हैं। फिर अगली बात आती है नकद व्यापार की, तो इनमें जितना भी व्यापार होता है वह नगद होता है, मतलब पैसे देके तुरंत ही वो व्यापार किया जाता है। उसके बाद बात आती है लाभ का विभाजन। अब यहाँ पे जो लाभ का विभाजन होता है उनके द्वारा लगाई गई पूंजी के आधार पर न होकर के उनके द्वारा दिए गए योगदान के आधार पर किया जाता है। जो लाभांश होते हैं वो इस तरह से डिस्ट्रीब्यूट किए जाते हैं या बांटे जाते हैं कि किस सदस्य ने अपना कितना योगदान जो है उद्देश्य की प्राप्ति के लिए दिया है। हम आगे बढ़ते हैं तो जो हमारी अगली विशेषता है वो कुछ इस प्रकार है, वह है रजिस्ट्रेशन या पंजीयन। अब इसमें क्या होता है, जो रजिस्ट्रेशन होता है वो सहकारी समिति अधिनियम 1912 के तहत होता है। साथ ही साथ संबंधित राज्य सरकारी अधिनियम के अंतर्गत रजिस्ट्रेशन कराया जाता है। और अगर सीमित दायित्व को देखें तो इसमें जो दायित्व होते हैं वो सीमित होते हैं। क्यों? क्योंकि ये जो दायित्व होते हैं अंशों अथवा उनके द्वारा दी गई गारंटी तक ही सीमित होता है। तो बच्चों इस तरीके से हमने सहकारी संगठन की कुछ विशेषताओं को जाना। आइए अब हम देखते हैं कि सहकारी संगठन के क्या गुण हैं या लाभ हैं और उनकी क्या अवगुण या दोष हैं। अब सहकारी संगठन के गुणों को देखते हैं तो सबसे पहला गुण अगर हम स्क्रीन पर देखें तो वह हमें दिखता है कि एकाधिकार का अंत, अर्थात एंड ऑफ मोनोपोली। इसमें क्या होता है, जब बाजार में कोई व्यवसायी अकेले व्यवसाय करता है तो वह क्या करता है, उस बाजार का आनंद उठाने लगता है। किस तरीके से? अब क्योंकि उसे पता है कि इस बाजार में मैं ही अकेला व्यवसायी हूँ जो इस प्रकार की वस्तुओं को क्या कर रहा हूँ, विक्रय कर रहा हूँ, तो उस स्थिति में क्या होता है, वह अधिक दामों पर उन वस्तुओं को बेचने लगता है या उनका विक्रय करने लग जाता है। तो इससे क्या होता है, जो उपभोक्ता है उनको समस्याएँ उत्पन्न होती हैं। तो सहकारी संगठन का कार्य यह भी है या उनसे प्राप्त होने वाला एक लाभ यह भी है कि यह एकाधिकार का अंत करता है और उपभोक्ताओं को इस तरीके के जो समस्याएँ उत्पन्न होती उनसे बचाता है और सही दामों पर सही वस्तुओं को उपलब्ध कराता है। जो अगला गुण है वो कहता है मध्यस्थों का उन्मूलन। अब जब सहकारी संगठन की बात करते हैं तो यहाँ पर जो मध्यस्थ हैं उनका उन्मूलन हो जाता है, क्योंकि यहाँ पे मध्यस्थों की आवश्यकता नहीं होती। अगर हम इसी तरह पार्टनरशिप में बात करें तो पार्टनरशिप में या जॉइंट वेंचर में क्या होता है कि इन मध्यस्थों की आवश्यकता होती है, जिसके कारण जो उत्पाद हैं उनमें जो खर्च आता है उसको जोड़ने के बाद उत्पाद की जो वैल्यू होती है या जो उसकी कीमत होती है हम कहें वो बढ़ जाती है और उपभोक्ताओं को इससे नुकसान पहुंचता है। हम आगे बढ़ते हैं, तीसरे गुण को देखते हैं, वो कहता है मांग एवं पूर्ति में संतुलन। अब क्या होता है कि सहकारी संगठन का कार्य यही है कि वह मांग एवं पूर्ति में संतुलन बनाए रखे। जो कृत्रिम, जो कृत्रिम वस्तुओं की जो कमी अचानक दर्शाई जाती है, उस तरह की कमियों से बचने के लिए क्या किया जाता है, सहकारी संगठन इस प्रकार की व्यवस्था बनाती है कि जितनी मांग है उतनी पूर्ति के लिए वह वस्तुओं को क्या करती, क्रय करती है और मांग के अनुसार अपने उपभोक्ताओं को या अपने सदस्यों को उसकी पूर्ति करके देती है। अब बात आती है मितव्ययिता की। अब बात करें अगर मितव्ययिता की तो जो सहकारी संगठन होते हैं उनका प्रबंध वह खुद ही देखते हैं। तो इससे क्या होता है कि वह अपने सारे जितने भी संसाधन हैं उनको वो बहुत ही मितव्ययी रूप से उपयोग में लाते हैं ताकि कोई भी चीज़ क्या हो, उसका दुरुपयोग ना हो। तो यहाँ पे हम मितव्ययिता को भी समझ सकते हैं। आगे बढ़ते हैं और देखते हैं उचित कीमत। यहाँ पे क्या होता है, सहकारी संगठन का कार्य ही होता है कि वस्तुओं को उचित कीमत पर उपभोक्ताओं को उपलब्ध कराया जा सके। तो यहाँ पे यह एक इसका बहुत ही बड़ा लाभ या गुण कहा जा सकता है। फिर इसके बाद बात आती है सरकारी संरक्षण। क्या होता है कि शासन की तरफ से या सरकार की तरफ से इन सहकारी संगठनों को कुछ संरक्षण प्राप्त होता है, जैसे कि कम ब्याज पर ऋण या बिना ब्याज का ऋण भी प्राप्त होता है। उनके द्वारा कुछ पूंजी इन्हें दी जाती है ताकि यह उपभोक्ता संरक्षण के लिए कुछ काम कर सकें या समाज सेवा जैसे कोई काम कर सकें। तो यहाँ पे सरकारी संरक्षण जैसे लाभ भी इन सहकारी संगठनों को प्राप्त होते हैं। फिर बात आती है कर लाभ की। सरकारी संगठनों को किसी भी प्रकार के कर को जो है देने की आवश्यकता नहीं होती, चाहे वो स्टैम्प ड्यूटी हो, चाहे वो रजिस्ट्रेशन फीस हो, किसी भी प्रकार का कर इन्हें नहीं देना पड़ता। आगे बात करते हैं स्थायित्व की। अब अगर हम स्थायित्व की बात करें तो यदि कोई व्यक्ति जो कि उस संगठन का सदस्य है, यदि उसकी मृत्यु हो जाती है और उसके बाद उसका कोई उत्तराधिकारी नहीं है, तो इस स्थिति में भी क्या होगा, उस संगठन पर उसका कोई असर नहीं होता है, उस संगठन का समापन नहीं होता है।
हम आगे बढ़ते हैं और देखते हैं इसका अगला गुण, वो है सहयोग एवं एकता। अब जब बच्चों इतने सारे लोग एक उद्देश्य की प्राप्ति के लिए कार्य करते हैं तो उनमें सहयोग की भावना और एकता का विकास होता है। तो बच्चों ये जो थे कुछ गुण या लाभ थे जो कि सहकारी संगठन के हमने देखे। आइए अब देखते हैं कि सहकारी संगठन की कुछ अवगुण या दोष क्या-क्या हैं। जो सहकारी संगठन का जो पहला दोष आप देख रहे हैं वो है अकुशल प्रबंध। अब क्या होता है कि सहकारी संगठन में जो सदस्य होते हैं वो पूरी तरीके से कुशल नहीं होते, वहाँ पर उनमें जो है प्रबंध और संचालन की अकुशलता पाई जाती है, जिस वजह से क्या होता है उनके बहुत से कार्य जो होते हैं वो सही तरह से नहीं हो पाते और उनके कार्य में बहुत सारी कमियां भी पाई जाती हैं। जो दूसरा बिंदु है या जो दूसरा दोष है वो कहता है प्रेरणा का अभाव। अब यहाँ पे प्रेरणा मतलब क्या, मोटिवेशन। मोटिवेशन किससे मिलता है? जब कोई लाभ प्राप्त होता है। अब यहाँ पर किसी भी तरीके का लाभ जब व्यक्ति को नहीं प्राप्त होता है तो वहाँ पर क्या हो जाता है, प्रेरणा का अभाव हो जाता है। तीसरा जो दोष कहता है वो है सीमित कार्यक्षेत्र। जैसे कि हमने जाना कि यहाँ पे सीमित कार्यक्षेत्र की बात करें तो यहाँ पे जो है इनका कार्यक्षेत्र बहुत ही सीमित होता है, तो यहाँ पर इन्हें बहुत ज़्यादा पूंजी, क्योंकि इनके पास पूंजी की भी कमी होती है, तो इस कारण जो है इनका जो क्षेत्र होता है, कार्यक्षेत्र हम कह सकते हैं, वो बहुत ही सीमित होता है। इसके बाद बात करते हैं मतभेद की संभावना। कई बार ऐसा होता है कि बहुत सारे डिसीजंस लेते समय क्या होता है कि एक सदस्य जो होता है या कोई ऐसा सदस्य है जो इन डिसीजन से खुश ना हो, तो वो क्या होता है, उससे क्या होता है, जो संगठन है उनमें सदस्यों के बीच मतभेद की भावना भी उत्पन्न हो जाती है। और ऐसा भी हो सकता है कि जो सदस्य लिए गए डिसीजंस को न मानता हो, वो आगे आने वाले जो उद्देश्यों की पूर्ति के लिए कार्य किए जा रहे हैं उन कार्यों में क्या बाधा उत्पन्न करे। अगला जो दोष है वो है सीमित साधन। जैसे कि बच्चों आप जानते हैं कि सहकारी संगठन में पूंजी की बहुत बड़ी कमी होती है, तो वहाँ पर सीमित साधन हो जाते हैं, जिस वजह से ये संगठन जो है आगे बढ़ने में या अपना विकास करने में समस्याओं का सामना करते हैं। अगला दोष है वो प्रतियोगिता का सामना। जैसे कि मार्केट में आप जान रहे हैं बाज़ार में गला काट प्रतियोगिता चल रही है, किंतु पूंजी के साथ साथ अन्य कई व्यवस्थाओं की कमी के कारण या संसाधनों की कमी के कारण क्या होता है, ये इन्हें प्रतियोगिता का सामना करना पड़ता है और जिसके कारण इन्हें जो है अपने आप को विकसित करने में या अपना विस्तार करने में बहुत समस्याओं का सामना करना पड़ता है।
आगे देखते हैं गोपनीयता का अभाव। जो सहकारी संगठन है उनमें गोपनीयता का अभाव होता है, क्योंकि कोई भी सदस्य आकर के क्या कर सकता है, जो उनका लेखा जोखा है या अकाउंट्स कह सकते हैं, उसको आकर के चेक कर सकता है और उसकी डिटेल्स ले सकता है। आगे बढ़ते हैं जनता के विश्वास की कमी। अब इसमें क्या होता है, जो सहकारी संगठन के सदस्य होते हैं कभी-कभी क्या होता है, वो राजनीति में प्रवेश कर जाते हैं और उसके बाद उनका रवैया जो है वो जनता के प्रति बदल जाता है। तो इस रवैये में परिवर्तन को देखकर क्या होता है, जनता पर इसका बुरा प्रभाव पड़ता है और जनता का विश्वास इन संगठनों पर से उठ जाता है। जो अंतिम इसका गुण है वो है सरकारी हस्तक्षेप। अब क्या होता है बच्चों कि चूँकि सरकार जो है कई प्रकार का इनको मदद करती है, तो ये बट ऑब्वियस है कि उनका समय-समय पर हस्तक्षेप बना रहेगा। तो इस स्थिति में क्या होता है, इन्हें अपने तरीके से निर्णय लेने में समस्या उत्पन्न होती है और जिस वजह से इनको अपना विकास करने में, अपना विस्तार करने में भी समस्या आती है। तो बच्चों इस तरीके से हमने क्या जाना कि सहकारी संगठन क्या है, उनकी विशेषताएं क्या हैं, उनके लाभ क्या हैं और उनके दोष क्या हैं। आइए अब हम देखते हैं कि सहकारी समिति और जो साझेदारी में है वो अंतर क्या है।